मान लिए ज़े कि इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तो सबसे पहले जाना है आपको अपने profile setting में यहां पर जाना है setting में यहां पर आपको जाना है थोड़ा नीचे यहां पर एक option मिलेगा आपको accessibility का accessibility setting पर आप जाएंगे और यहां से accessibility player को control करने के लिए आप इसको own कर देंगे जैसे यह own हो जाता है अब दोस्तों देख लीजिए जैसे कि हमने गाना चला था ओके यह गाना चला हमने कर रहा हूं लेकिन यह नहीं जा रहा है इसको अब मैं आजे प्लेयर के जैसा मैं इसको कर सकता हूं नेक्ट करा सुनना है मुझे ढूंडने की जरूत नहीं है यहां पर simply क्लिक करूंगा नेक्ट करना चल जाएगा पिछले वाला गाना मुझे दुबारा से चलाना है तो उसका कोई ओप्शन नहीं रहता विदाउट इसके जो मैंने उप्शन बता है तो बहुत इल्टिमेट फिचर है जब आप इसको यूज करेंगे जब आपकी समझ में आएगा पूरी कहानी, अब दोस्तों बात करेंगे second number की trick की जिसके बारे में आपको definitely पता होना चाहिए, दोस्तों कभी-कभी क्या होता है ना, आपके घर में छोटा बच्चा है, है ना, आपने उसको YouTube चला के दे दिया, वो दोस्तों पूरे दिन YouTube देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, YouTube तो बंदनी हो रहा है, माल लेजे कि आप सो गई, ओके आपका बच्चा भी सो गया, लेकिन YouTube तो भाई continue चलता ही जा रहा है, तो इस condition में आपका पूरा data उड़ सकता है, time से पहले, है न, क्योंकि YouTube तो खुद तो नहीं रुखेगा, वो चलता ही चला जाएगा, आप सो गई, आपका बच्चा सो गया, लेकिन YouTube तो continue चलता रहेगा न, है न, तो इस समस्चा से, solution के लिए YouTube ने अपने YouTube में एक feature add किया है, जिसका आपको यूज़ करना चाहिए, ओके इस problem से बचने के लिए, आपको यहाँ पर जाना है setting में, यहाँ पर जाना है, ओके, यहाँ पर आपको यह option मिलता है दोस्तो, general setting का, general setting में जाएंगे, यहाँ पर आपको यह option मिलेगा, remind me to a break, यहाँ पर click करेंगे, अब जो आपको लगता है न, कि मैं एग घंटे के बाद स हो सकता हूँ, वह आप यहाँ पर time set कर लेंगे, या अध्य घंटे के बाद से हो सकता हूँ, जो भी आप यहाँ पर time set करेंगे, उसको okay करेंगे, यहाँ पर आप जख सकते ही setting on हो चुकी है, अब जब भी आप YouTube पर कुछ भी प्ले करेंगे, ओके, वो चलता चल जाएगा, लेकिन जैसा YouTube एक घंटा चल जाएगा, जो भी time set करेंगे, उस time पर YouTube आटोमेंटिक ही बंद हो जाएगा, चन्ना,